अक्सर लोगों को शरीर में दर्द रहता है। इसमें सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, हड्डियों में दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, दांत दर्द आदि शामिल हो सकते हैं। अधिक वर्कआउट करने से, लगातार बैठकर ऑफिस में काम करने से या फिर अधिक चलने फिरने से शरीर के कई हिस्सों में दर्द, ऐंठन और थकान महसूस होने लगती है। शारीरिक दर्द कई बार इतनी बढ़ जाती है कि सामान्य कार्य करना भी मुश्किल हो जाता है। कई बार लगातार रहने वाला शारीरिक दर्द या बॉडी पर नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसलिए जब भी दर्द लोगों को होता है तो नॉर्मल दर्द की टैबलेट इस्तेमाल करते हैं, उन्हें आराम भी मिल जाता है। लेकिन कभी-कभी दर्द ज़्यादा रहता है तो नॉर्मल टैबलेट से आराम नहीं मिलता है और वो परेशान हो जाते हैं। अचानक इतना तेज़ दर्द होने लगता है तो कोई नॉर्मल टैबलेट नहीं काम करता है तो लोगों के अंदर भय बैठ जाता है और वो सीधा डॉक्टर के पास चले जाते हैं। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में एक बेस्ट दर्द की टैबलेट बताऊंगा, जिसका एक टैबलेट इस्तेमाल करते ही आपको कितना भी तेज़ दर्द हो, चाहे दांत दर्द हो, चाहे सिर दर्द हो, चाहे हाथ पैर दर्द हो, कोई भी दर्द हो, कितना भी तेज़ दर्द हो, एक टैबलेट इस्तेमाल करते ही आपको आराम मिल जाएगा। इमरजेंसी के लिए टैबलेट काफ़ी बेस्ट है। अगर इमरजेंसी में तेज़ दर्द हो तो एक टैबलेट से आराम मिल सकता है आपको, काफ़ी बेस्ट काम करता है। आज हम इसी टैबलेट के बारे में जानेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम बात करेंगे जीरोडॉल एसपी टैबलेट के बारे में। यह इप्का लेबोरेटरीज कंपनी द्वारा बनाई जाती है। आज हम इसके कंपोजिशन, फ़ायदे, कब इस्तेमाल करें और साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। जीरोडॉल एसपी टैबलेट के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एसिलोफेनाक सौ एम जी, सेराटियोपेप्टिडेज पंद्रह एम जी और पैरासीटामोल तीन सौ पच्चीस एम जी पाया जाता है। इसका जीरोडॉल पी नाम से भी टेबलेट आता है, जीरोडॉल टी नाम यानी जीरोडॉल नाम से काफ़ी टेबलेट आते हैं। लेकिन दर्द में सबसे बेस्ट जीरोडॉल पी भी काम करता है, लेकिन जब ज़्यादा तेज़ दर्द हो तो जीरोडॉल एस पी ही सबसे बेस्ट होता है और काफ़ी तेज़ी से यह रिकवरी करता है। जीरोडॉल एस पी की दस गोली की एम आर पी एक सौ सात रुपये साठ पैसे, आपको एक गोली दस रुपये की पड़ेगी। थोड़ी महंगी आपको लग रही होगी, लेकिन दोस्तों एक टेबलेट में ही आपको कितना भी तेज़ दर्द हो उससे तुरंत आराम मिल जाता है। अधिकतर तेज़ दर्द में नॉर्मल टैबलेट उतने बढ़िया काम नहीं कर पाते हैं, जिससे आपको आराम नहीं मिल पाता है। उस समय आपको जीरोडॉल एस पी अगर आपके पास रहता है, ज़्यादा नहीं, आप अपने घर पे सिर्फ चार टैबलेट रखिए, ये इमरजेंसी टैबलेट के तौर पे रखें, फर्स्ट एड किट में अपने पास ज़रूर रखें, क्योंकि इसकी एक टैबलेट आपको कैसा भी दर्द हो तुरंत आराम दे सकता है। अब बात करें दोस्तों जीरोडॉल एस पी किन किन दर्द में काम करता है, तो ये पुराना आस्थियोथायरिस्ट होना, मांसपेशियों में दर्द होना, पीरियड्स में दर्द होना, कान में संक्रमण के द्वारा दर्द होना, ब्लड क्लाटिंग द्वारा दर्द होना, हल्का माइग्रेन होना, हड्डियों में दर्द होना, गले में खर्रास होना, जोड़ों में दर्द होना, दांत में दर्द होना, कान में दर्द होना, सिर में दर्द होना, बुखार होना, सूजन होना, सर्दी होना, फ्लू होना, यानी अधिकतर ये दर्द वाले प्रॉब्लम जिस जिसके कारण पैरासीटामोल भी इसमें पाया जाता है जो आपके बुखार में भी काम करता है। तो अधिकतर दर्द वाले प्रॉब्लम सिर्फ ये पेट दर्द छुड़ा के, क्योंकि पेट दर्द की अलग मेडिसिन आती है तो पेट दर्द में इसका इस्तेमाल नहीं करना। और शरीर में किसी भी हिस्से में अगर आपको दर्द होता है तो इसका एक टैबलेट इस्तेमाल करें, आपको तुरंत आराम मिल जाएगा।
अब बात करें दोस्तों कैसे इस्तेमाल करना है, तो नॉर्मल दर्द की टेबलेट जब दर्द होता है तभी इस्तेमाल करना है, यानी अब आपको जब दर्द की प्रॉब्लम हो तभी इस गोली का इस्तेमाल करें, दर्द ना हो तो इस टेबलेट का इस्तेमाल ना करें। हाँ, दर्द की टेबलेट कोई भी अपने मन से दस बारह दिन नहीं चलाना चाहिए, दो तीन दिन चला सकते हैं, दर्द हो रहा है, लेकिन दो तीन दिन से अधिक आपका दर्द है तो आप पहले डॉक्टर से संपर्क करें, उसके बाद चलाएँ। नॉर्मल आप इसे इमरजेंसी में ही चला सकते हैं, अगर आपको अचानक तेज़ दर्द होने लगे तो एक टेबलेट इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर दस बारह दिन तक लगातार दर्द है तो पहले डॉक्टर से संपर्क करें तब इस्तेमाल करें, क्योंकि दर्द के टेबलेट के साइड इफेक्ट होते हैं। इसीलिए नॉर्मल आपको एक ही बार इसका इस्तेमाल करना है या दो बार तीन बार, दो तीन टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं दर्द, लेकिन लगातार दर्द है तो आप डॉक्टर से संपर्क करें। अब बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के, जीरोडाल एसपी टेबलेट के। जीरोडाल एसपी टेबलेट दर्द की टेबलेट है, जब दर्द होता है तभी आप इस्तेमाल करते हैं, ऐसे नॉर्मल इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो साइड इफेक्ट काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, फिर भी अंग्रेजी मेडिसिन, एलोपैथिक मेडिसिन कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट कभी हो सकते हैं अगर इसके इंटीग्रेट से अगर आपको एलर्जी हो तो, जैसे गैस्ट्रिक जलन होना, कब्ज होना, डकार आना, भूख में कमी, जी मचलना, पेट में दर्द, चक्कर आना, उल्टी होना, दस्त होना, सूजन होना, ऐसे नॉर्मल साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, वो भी तुरंत देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं कि आप आज इस्तेमाल करें दो तीन दिन बाद देखने को मिले, ऐसा नहीं। अगर अगर आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे तो तुरंत मिलेंगे, तो आप तुरंत दवा को बंद कर दें और डॉक्टर से संपर्क करें। नॉर्मल इसके अगर दर्द में ही इस्तेमाल करेंगे, ऐसे नॉर्मल तो आप इस्तेमाल करेंगे नहीं किसी दूसरी प्रॉब्लम में, तो साइड इफेक्ट नहीं देखने को मिलते हैं। एक बात दोस्तों और, कोई भी दवा डॉक्टर से सलाह से इस्तेमाल करें। नॉर्मल आप इसे अपने चार टैबलेट रखें, जब अचानक तेज़ दर्द हो तो एक टैबलेट इस्तेमाल कर लें, आराम मिल जाए ठीक है, लेकिन अगर आपको लगातार दर्द की प्रॉब्लम रहती है तो एक बार डॉक्टर से संपर्क करके ही रेगुलर किसी दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।